हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Ravi Aditi classes में। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे G7 summit 2024 के बारे में। देखिए, रिसेंटली इसको यहाँ फ्रेंड्स ऑर्गेनाइज़ किया गया था, तो काफ़ी ट्रेंडिंग टॉपिक है। फ्रेंड्स, पूरे वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। यहाँ पे मैंने आपके लिए सारे क्वेश्चंस काफ़ी इंपॉर्टेंट लिए हुए हैं, सारे एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। पहले हम डिस्कस करेंगे कि G7 summit होता क्या है और आगे चल के यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे कौन-कौन सी कंट्रीज़ इसमें शामिल हैं और नेक्स्ट हम यहाँ पे कुछ Important MCQs आपके साथ डिस्कस करेंगे। तो पूरा वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, पूरे वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। मैंने यहाँ पे हर एक क्वेश्चन आपके लिए सेलेक्टेड और मोस्ट इंपॉर्टेंट लिया हुआ है। अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं ना, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं कि G7 summit है क्या। देखिए, G7 इसका मीनिंग है group of seven, right. It is an intergovernmental political and economic forum consisting of Canada, France, Germany, Italy, Japan, United Kingdom, United States. Additionally, the European Union is a non-enumerated member. तो फ्रेंड्स, यहाँ पे ग्रुप ऑफ सेवन ये एक अंतर सरकारी राजनीतिक और आर्थिक मंच है जिसमें Canada, France, Germany, Italy, Japan, United Kingdom और संयुक्त राज्य अमेरिका शामिल हैं। इसके अतिरिक्त यहाँ पे यूरोपीय संघ यानी कि जो यूरोपियन यूनियन है ये गैर गणना सदस्य है। नेक्स्ट पॉइंट रहेगा, the G7 is a informal group of seven most industrialised democracies with no permanent secretariat. तो ये G7 कैसे फॉर्म हुआ है, इसका बेस क्या है? तो ये एक देखिए सात सर्वाधिक औद्योगिकीकरण वाले लोकतांत्रिक देशों का एक अनौपचारिक समूह है जिसका कोई अपना स्थायी सचिवालय नहीं है। ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, यहाँ पे इंडिया G7 जो G7 countries है उसमें नहीं है, बट ये यहाँ पे पार्टिसिपेट करते हैं। उसके बारे में आपको डिटेल में आगे बताऊंगी। देखिए, आप कैसे याद रख सकते हैं कौन कौन सी यहाँ पे सेवन कंट्रीज़ हैं जो इसमें होती हैं शामिल। तो G7 में फ्रेंड्स आप इसको याद कर सकते हैं एक छोटे से ट्रिक से, जो कि है जूस विथ GF। तो यहाँ पे जो भी आपको कैपिटल लेटर्स में देखने को मिल रहा है ना, ये कंट्रीज़ के नेम है। तो जैसे जे से आता है जापान, you से है यहाँ पे USA, आई से इटली हो जाएगा, सी से कनाडा, ई से इंग्लैंड है, जी से जर्मनी है और एफ से फ्रांस है। तो ये सेवन कंट्रीज़ हैं जो पार्टिसिपेट करती हैं फ्रेंड्स G7 में और ये G7 के हिस्सा है। नेक्स्ट देखिए, बात करें इन सेवन मेंबर्स के बारे में। Initially the group began with G6 with six member. तो देखिए, हम बात करेंगे कंप्लीट History G7 की। फ्रेंड्स, G7 जो मेंबर यहाँ पे समिट होता है, इसमें जो कंट्रीज़ हैं ये पहले G6 हुआ करती थी, इसमें सिक्स कंट्रीज़ थी, जैसे कि France, United State, United Kingdom, Germany, Japan और Italy. But later on 1976 में इसमें कनाडा भी ज्वाइन हो गया और ये सेवेंथ मेंबर बन गया। तो इसके साथ जो है G6 G7 बन गया। नेक्स्ट देखिएगा, यहाँ पे ये G8 भी बना है जब रशिया ने इसे 1997 में ज्वाइन किया था। बट आगे क्या हुआ ये देखिए, Russia was expelled from the group after Ukraine annexed the Crimean region in 2014. After Russia's exit, the group was renamed as G7. तो 2014 में यूक्रेन के क्रीमिया क्षेत्र में कब्जा करने के बाद रूस को समूह से बाहर कर दिया गया था। रूस के निकलने के बाद ये फिर से जी सेवन हो गया। पहले ये जी सिक्स था, जी सेवन हुआ, जी सेवन से फिर ये जी एट हुआ, बट अगेन जब रशिया को हटा दिया गया तो ये फिर से जी सेवन बन गया। Okay, the European Union has been continuously participating in the G seven meeting since 1977। तो जो यूरोपियन यूनियन है ये इसका कोई मेंबर नहीं है, बट ये हर जो है साल यहाँ पे पार्टिसिपेट करता है 1977 से। ठीक है, आई होप आपको फ्रेंड्स ये क्लियर है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो पहला G7 summit है ना, ये 1975 में हुआ था, रैम्बोइलेट फ्रांस में। Every year a member of the G seven host the annual summit. तो हर साल एक एक कंट्री जो भी इसमें मेंबर है ना, ये इसे होस्ट करती है। The G seven summit rotates annually among the member countries France, United State, United Kingdom, Germany, Japan, Italy, Canada in the following order. तो यहाँ पे फ्रेंड्स जो यहाँ पे होस्टिंग होती है ये हर साल एक एक साल एक एक कंट्री करती है। तो ये कैसे होता है, पहले फ्रांस अगर करती है तो सेकेंड ईयर में यूनाइटेड स्टेट करेगी, थर्ड ईयर में यूनाइटेड किंगडम, फिर जर्मनी, फिर जापान, फिर इटली और उसके बाद कनाडा। तो ये, ये ऑर्डर ही ये लोग यहाँ पे फॉलो करते हैं। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, the last G seven summit was held in Hiroshima Japan in May 2023। तो जो लास्ट यानी कि प्रीवियस यहाँ पे था G7 summit, ये हुआ था फ्रेंड्स हिरोशिमा जापान में। क्वेश्चंस काफ़ी बार देखे गए हैं, G7 summit कहाँ पे होता है, इसका वेन्यू जो है ना काफ़ी एग्जाम्स में पूछा जाता है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, apart from this it was done in Canada in the year 2018, France in 2019, United States of America in 2020, United Kingdom in 2021, Germany in 2022। Very very important, यहाँ पे आपको 2018 से लेकर के 2024 के सारे वेन्यूज़ मिल जाएंगे। 2018 में ये कहाँ पे हुआ था? कनाडा में हुआ था। फिर 19 में फ्रांस में हुआ था। यूएसए में फ्रेंड्स 2020 में ये होस्ट करने वाले थे, बट ड्यू टू कोविड जो है इसे वर्चुअली ऑर्गेनाइज किया गया था। यूनाइटेड किंगडम में 2021 में ऑर्गेनाइज किया गया और जर्मनी में 2022 में। और जैसे मैंने बताया लास्ट वाला, प्रीवियस वाला जो है 2023 में कहाँ पे हुआ है? हिरोशिमा जापान में। और इस साल कहाँ पे हुआ है ये हम आगे डिस्कस करेंगे। The first summit was held in 1975, तो पहला समिट 1975 में हुआ है। अब बात करते हैं फ्रेंड्स G7 summit 2024 के बारे में। The G7 summit has been held on June 13 to 15, 2024 in the city of Fasano in the country of Apulia, Italy. तो यहाँ पे फ्रेंड्स G7 Shikhar Sammelan 13 से 15 जून को यहाँ पे ऑर्गेनाइज किया गया है। इटली देश के अपुलिया के फसानो शहर में इसे आयोजित किया गया। The event was attended by the leaders of 7 member state as well the president of European Council and the president of European Commission representing, representing the European Union.
तो यहाँ पे देखिए इसका आयोजन जो है सात सदस्य देशों के नेताओं के साथ साथ यूरोपीय परिषद के अध्यक्ष और यूरोपीय संघ के प्रतिनिधित्व करने वाले यूरोपीय आयोग के अध्यक्ष भी इसमें शामिल हुए थे। नेक्स्ट यहाँ पे बात करेंगे, देखिए कंप्लीट यहाँ पे ब्रीफ में आपको मिल जाएगा फ्रेंड्स। होस्ट यहाँ पे इसकी कंट्री रही है इटली। एडिशन कौन सा रहा है 2024 के G7 summit का? ये फिफ्टीथ रहा है। Italian Prime Minister Giorgia Meloni announced in November 2023 that Fasano city would be the headquarters of G7 2024 summit. तो यहाँ पे 2023 नवंबर में ना इट-, इटली की जो प्राइम मिनिस्टर है जॉर्जिया मेलोनी, इन्होंने अनाउंस किया था कि फसानो सिटी जो कि इटली में है ये हेडक्वार्टर होगा G7 का 2024 में। Giorgia Meloni chairs fiftieth G7 summit. तो इन्होंने जो है G7 का जो फिफ्टीथ समिट है इसे चेयर किया है, होस्ट किया है। यहाँ पे बात करें कि G7 summit का मेन एजेंडा क्या है, तो देखिए क्लाइमेट चेंज एंड डेवलपमेंट इसका मेन एजेंडा है, one of the main agenda है। Next ceasefire in Gaza, ठीक है, तो यहाँ पे गाजा में युद्ध विराम। Russia's offensive war against Ukraine, तो जो रशिया और यूक्रेन का वॉर हो रहा है ये भी एक यहाँ पे मेन एजेंडा है इस मीटिंग को या फिर इस समिट को ऑर्गेनाइज करने का। Migration, curbing the arrival of African migrants from Italy, ये एक रीज़न है। Indo Pacific and economic security, ये एक रीज़न है फ्रेंड्स। और नेक्स्ट है यहाँ पे the focus will be on artificial intelligence, energy, African Mediterranean. तो ये सारे मेन एजेंडा रहे हैं G7 summit के। नेक्स्ट बात करेंगे countries and international organisations invited. तो इसमें कौन-कौन से कंट्रीज़ को इनवाइट किया गया, बात करें इसकी तो देखिए अभी तक हमने बात किया फ्रेंड्स कौन-कौन से इसमें मेंबर कंट्रीज़ हैं। अब हम बात कर रहे हैं किसे किसे इन्वाइट किया गया था। तो इंडिया भी one of the invited country यहाँ पे रहा है, तो देख लेते हैं डिटेल में। Leaders from 12 country and 5 international organization have been invited to participate in some working session during the summit under the Italian presidency. तो यहाँ पे इटली की प्रेसिडेंसी में 12 कंट्रीज़ के लीडर्स को और 5 इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस को यहाँ पे इनवाइट किया गया था। तो कंप्लीट लिस्ट देख लेते हैं ये सारे कंट्रीज़ की। कनाडा को देखिए फ्रेंड्स, तो यहाँ पे आप जो देख रहे हैं ये तो G7 मेंबर्स जो हैं उनके जो लीडर्स अटेंड कर रहे थे उनके बारे में। कनाडा से देखिए जस्टिन ट्रूडो जो कि प्राइम मिनिस्टर हैं वो आए, फ्रांस के इमैनुअल मैक्रॉन प्रेसिडेंट, जर्मनी से ओलाफ शोल्ज चांसलर हैं ये, इटली होस्ट था यहाँ पे जॉर्जिया मेलोनी प्राइम मिनिस्टर हैं, जापान से Fumio Kishida prime minister attend कर रहे थे, यूनाइटेड किंगडम से Rishi Sunak prime minister, United States से जो बिडेन या फिर जो बाइडन प्रेसिडेंट हैं, और यूरोपियन यूनियन से उर्सुला वॉन डेर लेयन और चार्ल्स मिशेल। तो ये लोग अटेंड कर रहे थे G7 कंट्रीज़ के लीडर्स। नेक्स्ट बात करें जो 12 इनवाइटेड कंट्री हैं उनके लीडर्स के बारे में, तो सबसे पहले हमारा आता है इंडिया। तो हमारे के, हमारे इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी, इन्होंने अटेंड किया है G7 summit को। अल्जीरिया से प्रेसिडेंट हैं देखिए अब्दुल मजीद तब्बोन, इन्होंने अटेंड किया।
अर्जेंटीना के प्रेसिडेंट जेवियर मिली ने अटेंड किया। ब्राज़ील के प्रेसिडेंट लूला डा सिल्वा ने अटेंड किया। जॉर्डन से अब्दुल्ला टू किंग इन्होंने अटेंड किया। केनिया से विलियम रूटो प्रेसिडेंट हैं, इन्होंने अटेंड किया था। और नेक्स्ट है फ्रेंड्स मॉरिशियानिया अफ्रीकन यूनियन, यहाँ से मोहम्मद आउल्द गजौनी, तो ये प्रेसिडेंट हैं, ये अटेंड कर रहे थे इस g7 summit को। नेक्स्ट देखिएगा यहाँ पे तुनीशिया, यहाँ से काइस साइद जो कि यहाँ के प्रेसिडेंट है, अटेंड कर रहे थे। टर्की से फ्रेंड्स यहाँ पे अटेंड कर रहे थे रिसेप तैयब एर्दोआन जो कि यहाँ के प्रेसिडेंट हैं। नेक्स्ट यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के प्रेसिडेंट मोहम्मद बिन जायद अल नहयान ये अटेंड कर रहे थे। यूक्रेन से थे फ्रेंड्स प्रेसिडेंट वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की और वाटिकन सिटी से पोप फ्रांसिस, ये यहाँ के हेड हैं, इन्होंने अटेंड किया है g7 summit को। तो ये हो गए सारे इनवाइटेड कंट्रीज़ और उनके जो की लीडर्स अटेंड कर रहे थे इस मीटिंग को वो। अब बात करें friends guest of participating international organisation, तो जैसे मैंने आपको बताया 12 कंट्रीज़ को बुलाया गया और 5 इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन को बुलाया गया। तो ये जो 5 इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनके कौन से लीडर्स अटेंड कर रहे थे वो बात कर लेते हैं। तो पहले था यहाँ पे अफ्रीकन डेवलपमेंट बैंक, इसे बुलाया गया। यहाँ से फ्रेंड्स अटेंड कर रहे थे अकीनवुमी आदेसीना जो कि इसके प्रेसिडेंट हैं। इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड आईएमएफ के सीएमडी क्रिस्टलिना जॉर्जिवा अटेंड कर रही थी। Secretary general of the organisation for economic cooperation and development, इसके माथियास कॉर्मन अटेंड कर रहे थे। यूनाइटेड नेशन से एंटोनियो गुटेरेस सेक्रेटरी जनरल हैं, ये अटेंड कर रहे थे। वेरी इंपॉर्टेंट एग्जाम में डायरेक्टली पूछा जाता है फ्रेंड्स कि यूनाइटेड किंगडम या यूनाइटेड नेशंस के सॉरी सेक्रेटरी जनरल कौन हैं, तो ये हैं एंटोनियो गुटेरेस। वर्ल्ड बैंक से अटेंड कर रहे थे प्रेसिडेंट अजय बंगा। तो ये हैं फ्रेंड्स सारे इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस जो अटेंड कर रहे थे। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं India at g7 summit, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए Italian prime minister Giorgia Meloni has invited Prime Minister Narendra Modi to attend the G7 summit. This will be India's 11th participation at the G7 summit and Prime Minister Modi's fifth consecutive participation at the G7 summit. तो यहाँ पे देखिए इटली की जो प्रधानमंत्री हैं जॉर्जिया मेलोनी, जो होस्ट कर रही थी G7 summit, g7 summit को, इन्होंने इनवाइट किया था यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को अटेंड करने के लिए g7 summit. और यहाँ पे फ्रेंड्स इंडिया का ये इलेवेंथ पार्टिसिपेशन था g7 summit में। नेक्स्ट देखिए प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने कब कब इसे अटेंड किया है। 5 इयर्स कॉन्जिक्यूटिवली इन्होंने अटेंड किया है, 19 में, 21 में, 22 में, 23 में और 24 में। तो 2020 वाला जो मीटिंग था मैंने आपको बताया यूएसए में होना था, बट ड्यू टू कोविड इसे वर्चुअली ऑर्गेनाइज किया गया था, राइट। नेक्स्ट देखिए the first Indian prime minister to be invited to the G7 meet summit in 2003 was Atal Bihari Vajpayee. France was the host country of the G7 at that time. तो पहले इंडियन प्राइम मिनिस्टर जिन्हें इनवाइट किया गया था g7 summit में ये थे अटल बिहारी वाजपेयी, जो कि 2003 का समिट था, वहाँ पे इन्हें इनवाइट किया गया था। और 2003 का जो समिट था ये कहाँ पे होस्ट हो रहा था, ये फ्रांस में होस्ट किया जा रहा था। Prime minister Manmohan Singh has attended the G7 summit five times. तो यहाँ पे फाइव टाइम्स मनमोहन सिंह जी ने भी अटेंड किया है 2005 में, सिक्स में, सेवन में, एट में और नाइन में, यानी कंजिक्यूटिवली फाइव ईयर्स इन्होंने भी यहाँ पे अटेंड किया हुआ है इस समिट को। तो ये हो गया फ्रेंड्स कुछ important points related to this topic. आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यहाँ पे related to G7 summit. तो पहला क्वेश्चन आता है, where has the G7 summit 2024 been held? तो G7 Shikhar Sammelan 2024 का आयोजन कहाँ पर किया गया? फ्रेंड्स इसका आयोजन किया गया था अपुलिया, इटली में। बात कर लेते हैं इटली की। देखिए ये यूरोप में कंट्री है, कैपिटल रोम है, करेंसी यूरो है। यहाँ के प्राइम मिनिस्टर जॉर्जिया मेलोनी हैं और इसके अलावा प्रेसिडेंट हैं सर्जियो मातरेला। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं ये हमारा इंडिया है और इटली आप देख सकते हैं यहाँ पे लोकेटेड है, राइट। तो I hope आपको ये दिख रहा है। चलिए आगे बढ़ेंगे। आपका अगला question, when and how long has the G7 summit 2024 been held? तो इसको कब से कब तक ऑर्गेनाइज किया गया है? इसको ऑर्गेनाइज किया गया है थर्टीन से फिफ्टीन जून तक। Next, who has chaired the G7 summit 2024? G7 Shikhar Sammelan की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई है? जॉर्जिया मेलोनी, जो कि इटली की प्राइम मिनिस्टर है, इन्होंने होस्ट किया है, चेयर किया है G7 summit 2024 को। अगला, which edition of G7 summit 2024? तो एडिशन आपको बताना है 2024 के G7 summit का, और फ्रेंड्स ये रहा है फिफ्टीथ एडिशन। चलिए आपका अगला क्वेश्चन आता है, how many countries have Italy included as guest at the G7 summit 2024? तो इटली ने यहाँ पे कितने कंट्रीज़ को या फिर कितने गेस्ट को शामिल किया है आपको बताना है। तो यहाँ पे टोटल फ्रेंड्स ट्वेल्व कंट्रीज़ को बुलाया गया था और फाइव इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन को बुलाया गया था, ठीक है। तो पहले बात कर लेते हैं कौन कौन सी कंट्रीज़ को इन्वाइट किया गया। देख सकते हैं Algeria, Argentina, Brazil, India, Jordan, Kenya, Mauritania, Tunisia, Turkey, Ukraine, United Arab Emirates और वाटिकन सिटी। तो ये सारे मेंबर यहाँ पे, सॉरी, ये सारे यहाँ पे कंट्रीज़ थे जिन्हें इनवाइट किया गया था इस समिट में। अगला question, in Italy has invited presidents of how many international organisations to the G7 summit 2024? तो यहाँ पे आपको बताना है कितने इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन को बुलाया गया था। तो फाइव इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस को बुलाया गया था। एक बार फिर से रिवाइज करेंगे, अफ्रीकन डेवलपमेंट बैंक के प्रेसिडेंट अकिनवुमी अदेसीना को बुलाया गया। आईएमएफ के सीएमडी क्रिस्टलिना जॉर्जिवा ने यहाँ पे अटेंड किया था। Secretary general of organisation for economic cooperation and development, इसके माथियास कॉर्मन अटेंड कर रहे थे। यूनाइटेड नेशन से एंटोनियो गुटेरेस जो कि सेक्रेटरी जनरल हैं, इन्होंने अटेंड किया है। और वर्ल्ड बैंक के प्रेसिडेंट अजय बंगा ने इसे अटेंड किया है। तो ये सारे पार्टिसिपेटिंग इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस रहे हैं। अगला question, how many times has Italy chaired the G7 summit? तो इटली कितने बार इसकी अध्यक्षता कर चुका है? तो फ्रेंड्स यहाँ पे टोटल सेवन टाइम्स इटली ने इसे चेयर किया है। अगला, which time has India participated in the G7 summit in the year 2024? तो यहाँ पे आपको बताना है कौन सा ये टाइम है जहाँ पे इंडिया पार्टिसिपेट कर रहा है यहाँ पे G7 summit में। तो फ्रेंड्स ये इलेवेंथ टाइम है जब इंडिया इसमें पार्टिसिपेट कर रहा है।
अगला question, in the year 2024 which consecutive time has India's prime minister Narendra Modi participated in the G7 summit? तो फ्रेंड्स इनका यहाँ पे ये फिफ्थ टाइम है जब ये इसे अटेंड कर रहे हैं। अगर यहाँ पे 2020 वाला भी अटेंड होते तो ये सिक्स होता, बट ड्यू टू ये कोविड इसे वर्चुअली ऑर्गेनाइज किया गया था, तो ये फिफ्थ टाइम है जब g7 summit को ये यहाँ पे इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं। अगला क्वेश्चन रहता है where was the G7 summit 2023 held? तो g7 Shikhar Sammelan 2023 का आयोजन कहाँ पे किया गया था? देखिए फ्रेंड्स, जो ईयर में ये हो रहा है ना उससे पहला ईयर ये आपको पता होना चाहिए, और अगर नेक्स्ट ईयर का डिक्लेयर हो गया है होस्ट कंट्री तो वो भी आपको पता होना चाहिए। तो अभी फ़िलहाल हम बात करें 2023 की, 2023 में इसे ऑर्गेनाइज़ किया गया था हिरोशिमा जापान में। अगला, where was the forty eighth G7 summit 2022 held? अब देखिए उसके प्रीवियस ईयर यानी कि 2022 में इसे कहाँ पे हेल्ड किया गया था? ये हुआ था फ्रेंड्स, राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा, देखिए option number B, Bavariania, Bavarian Alps Germany. तो इसे जर्मनी में ऑर्गेनाइज किया गया था। Next, in which year was G7 founded? तो g7 की स्थापना किस वर्ष में हुई है? इसकी स्थापना 1975 में हुई है। इसके बारे में देखिए, G7 is a intergovernmental organisation that was formed in 1975 as an informal forum for the top economies of time to discuss global issues. तो फ्रेंड्स g7 एक अंतर सरकारी संगठन है जिसे वर्ष 1975 में उस समय की शीर्ष अर्थव्यवस्थाओं द्वारा वैश्विक मुद्दों पर चर्चा करने के लिए एक अनौपचारिक मंच के रूप में गठित किया गया था। अगला, how many countries were there in G7 at the time of its establishment? तो जब g7 को स्टैब्लिश किया गया, यहाँ पे फ्रेंड्स 6 कंट्रीज पार्टिसिपेट कर रहे थे, ठीक है। इसके बाद ये g7 हुआ था, तो ये मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। देखिए, during the nineteen seventies US, France, UK, Germany, Japan, Italy ये फॉर्म कर रहे थे, यहाँ पे फॉर्म किया था इन्होंने जी सिक्स को, ठीक है। फिर 1976 में कनाडा भी से इसमें इंक्लूड हो गया था, फिर ये बन गया g7। अगला, in which year did Canada join the G7? अभी जस्ट मैंने आपको बताया 1976 में कनाडा ने ज्वाइन किया है g7 summit को। अगला यहाँ पे देखिए friends, Canada join the group in 1976 and the European Union in 1977। तो नेक्स्ट ईयर ही इसमें यूरोपियन यूनियन ने ज्वाइन किया है 1977 में। After Russia join the group in 1998 the G7 was known as G8। तो काफ़ी सालों तक 1998 में जब रशिया ने ज्वाइन किया ना, इसे जी एट के नाम से भी जाना जाता था। बट 2014 में ड्यू टू रशिया यहाँ पे जो वॉर हुआ उसकी वजह से इसे हटा दिया गया है g7 से, तो अब ये मतलब जी एट से अब ये g7 अगेन हो गया है। चलिए अगला, the first G7 meeting was held in which country? तो पहला g7 मीटिंग जो है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसकी पहली बैठक फ्रेंड्स हुई थी पेरिस फ्रांस में।
अगला, in which year did Russia join G seven? तो रशिया ने कब ज्वाइन किया है जी सेवन को? रशिया ने ज्वाइन किया है 1998 में और फिर 2014 में इसे यहाँ से रिमूव किया गया है। Next, in which year was Russia pulled out of G seven? तो अभी मैंने आपको बताया फ्रेंड्स 2014 में इसे यहाँ से निकाल दिया गया था। देखिए, following Russia's annexation of Crimea, the G seven countries decided in March 2014 to meet without Russia until the further notice. तो जो यहाँ पे देखिए क्रीमिया पर रूस के कब्जे के बाद ना जी सेवन देशों ने ये डिसाइड किया था कि इसे यहाँ पे हटा दिया जाएगा। अगला, who mainly participates in the G seven summit? तो G7 summit में मुख्य रूप से कौन हिस्सा लेते हैं? तो head of G seven countries participate करते हैं, यूरोपियन यूनियन के जो प्रेसिडेंट होंगे वो पार्टिसिपेट करते हैं और commission president of European Union भी पार्टिसिपेट करते हैं। ऑल ऑफ द अबव इसका राइट आंसर होगा। आपका अगला question, which country will host the G seven summit 2025? मैंने आपको बताया प्रीवियस आपको याद रखना है, पर यहाँ पे प्रेजेंट आपको याद रखना है और जो नेक्स्ट होने वाला है फ्यूचर में वो भी आपको याद रखना है। तो ये ऑलरेडी डिसाइडेड है 2025 का फ्रेंड्स, ये होने वाला है कनाडा में। अगला क्वेश्चन और आपका last question, PM Narendra Modi visited which country for the first time after winning Lok Sabha elections? तो फ्रेंड्स लोकसभा इलेक्शंस के जीतने के बाद प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने यहाँ पे पहली बार किस कंट्री को यहाँ पे विजिट किया है? तो इन्होंने विजिट किया है Italy. Option number D right answer हो जाएगा। तो देखिए, after becoming prime minister for the third time Narendra Modi has reached Italy to attend the G seven summit. तो ये हो गया friends important points related to G seven summit. मैंने आपको टॉप ट्वेंटी क्वेश्चंस यहाँ पे बता दिए, ठीक है। इससे पहले हमने जो भी यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हो सकते थे, स्टैटिक पॉइंट्स, वो भी मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया, History बता दिया G7 summit का, कब इसमें कौन सी कंट्रीज़ यहाँ पे ज्वाइन हुई हैं, ये मैंने आपको बता दिया, ठीक है। तो ये हो गया फ्रेंड्स सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। अब आता है आपका टेस्ट क्वेश्चन। पूरा वीडियो अब अगर आपने अच्छे से देख लिया है, टेस्ट क्वेश्चन का आंसर आप काफ़ी इजीली दे सकते हैं। तो कमेंट करके आपको बताना है। पहला क्वेश्चन है, who chair the G seven summit 2024? तो G7 Shikhar Sammelan 2024 की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई है? वेरी इजी क्वेश्चन, आंसर करके बताएं। अगला question, which edition of G seven summit 2024? तो G7 Shikhar Sammelan का ये कौन सा संस्करण था 2024 का? ये भी आपका टेस्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ये दोनों का आंसर आप हमें कमेंट करके बताएं। साथ में फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहती हूँ हमारे पेड पीडीएफ के वेबसाइट के बारे में। ये है W W W dot Ravi books P D F dot com. यहाँ पर आपको Ravi Sir की जीके एंड current affairs की जो पीडीएफ्स होती है ना, हिंदी एंड इंग्लिश मीडियम दोनों में मिल जाएंगी। तो आप हमारे इस वेबसाइट को विजिट करके कोई भी eBooks को परचेज़ कर सकते हैं। यहाँ पे आपको देखिए मंथली current affairs, जहाँ पे 550 प्लस एमसीक्यू क्वेश्चंस मिल जाएंगे विद वो भी टॉपिक वाइज। लास्ट फाइव मंथ्स का जो current affairs होता है ये भी आपको मिल जाएगा और साथ में जो ईयरली current affairs है 2023 का, ये भी आपके लिए यहाँ पे अवेलेबल किया गया है। तो फ्रेंड्स इनमें से अगर कोई भी आप पीडीएफ बाय करना चाहते हैं, ई बुक बाय करना चाहते हैं, आप हमारे वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं।
ठीक है, चलिए ऑल राइट फ्रेंड्स, तो ये है हमारा आज का लास्ट स्लाइड। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करिएगा। और ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए thank you and have a nice day.